ఇక సికింద్రాబాద్లోని ముదిరాజ్ భవన్లో రాష్ట్ర MudirajMahasabha సదస్సు జరుగుతోంది. లైవ్లో చూద్దాం.
पूरे देश में घूम घूम करके कोली समाज को जगाने का काम किया था। मैं बधाई देती हूं भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को कि कम से कम हमारे एक गौरवशाली व्यक्ति को एक सर्वोच्च सिंहासन पर बैठाया। इससे बड़ी देश के लिए, समाज के लिए उपलब्धि नहीं हो सकती। सर्वोच्च पद पर, इससे बड़ा पद भारत में नहीं होता, जहां पर हमारे आदरणीय रामनाथ कोविंद जी विराजित हैं। और मेरा तो आदरणीय राष्ट्रपति महोदय से भाई बहन का संबंध है, मेरे आश्रम के सदस्य की तरह हैं। और मैं आपके बीच में जब वो राष्ट्रपति बने तो मुझे रमेश दादा पाटिल है, उनको मिलवाना था, मैं लेके गई तो बोले साध्वी जी अब मैं तो संवैधानिक पद में हूँ, इस कोली समाज को जगाने के लिए, एकत्रित करने के लिए मैं आपको यह जिम्मेदारी सौंपता हूं कि आप पूरे देश में जाकर के सारे समाज को जगाने का काम करेंगे, क्योंकि मैं संवैधानिक पद में हूं। अब मैं राजनीतिक मंच में नहीं जा सकता, समाज, एक समाज को एक समाज की बात भी नहीं कर सकता, लेकिन यह गर्व का विषय है। कम से कम सीना तान के कह सकते हो कि आज हम एक ऐसे पद पर अपने व्यक्ति को देख रहे हैं जहां लोग कल्पना भी नहीं करते हैं। माननीय कोविंद जी ने भी कल्पना नहीं की होगी कि हम राष्ट्रपति भी भारत के बनेंगे, लेकिन काम करने वाला व्यक्ति कभी न कभी सर्वोच्च पद पर पहुंचता ही है। हमारे उत्तर भारत में एक राष्ट्र कवि हुए हैं सोहनलाल द्विवेदी जी और एक मैथिली शरण गुप्त जी। उन्होंने एक कविता लिखी है, आपके समझ में जरूर आएगा। कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर नि-, निज नाम करो, ये जन्म हुआ किस अर्थ हो, समझो जिससे व्यर्थ न हो, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, नर हो न निराश करो मन को। यदि हम मन से कमजोर पड़ गए, मन हमारा कमजोर हो गया, तो ना हम अपने आप को ताकत दे सकते हैं, ना संगठन को ताकत दे सकते हैं। मैं भी आप जैसे परिवार की हूं। मेरे को देख के लोग कहते, सोचते होंगे कि बहुत बड़े राजघराने की होंगी। बंधुओं, मैं राजघराने के नहीं हूं, एक फौड़ा चलाने वाले बाप की बेटी हूं, आपके बीच में खड़ी हूं।
मजदूरी करने वाले बाप की बेटी हूं, लेकिन ये भारतीय जनता पार्टी काम करने के कारण आज मुझे दोबारा मंत्रिपरिषद में शामिल किया और सात वर्ष से मैं लगातार माननीय मोदी जी के साथ काम कर रही हूँ। मोदी जी गरीबों के लिए काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आए जरा हाथ खड़ा करिए, कर रहे हैं ना? गरीबों को मुफ्त में राशन मिल रहा है कि नहीं मिल रहा? मिल रहा है ना? अब मैं दुर्भाग्य कहूंगी, प्रधानमंत्री आवास हमारी सरकार Telangana को भी दिया है, लेकिन अभी तक प्रधानमंत्री आवास Telangana सरकार ने कहीं भी नहीं बनाया। हमने कहा या तो बनाओ, गरीबों को घर दो, या तो फिर हमारा भारत सरकार का पैसा वापस करो। आम जनता आज भी वहीं की वहीं है, आम जनता को आज भी सुविधा नहीं है, आम जनता आज भी मकान से वंचित है, आम जनता आज भी पेयजल से वंचित है। कारण क्या है? इलेक्शन लड़ना चाहिए, लेकिन यहाँ मुझे जो जानकारी मिली है, इलेक्शन के।